तो दोस्तों आपका विलेजर रेनु व्लॉग में स्वाकत है तो दोस्तों मैं आपको दिखाऊंगी कि हम वह मंदिर में आपको दिखाऊंगी शिव जी का मंदिर तो फ्रेंड्स सावन भर हम लोग यह हरी चूडिया पहनते हैं तो अब सावन खतम होने वाला है तो फिर अब इसको चेंज करके कुछ दूसरे रंगी पहनेंगे फिर जब मन करेगा तब हरी पहनेंगी वरना एक म मंदिर में आपको दिखाती हूं मंदिर महीं मिलते हूं देखेँ और प्रेंड्स भावी लगा रहें रे हैं रंगना इसकर से बहुत की आप बोलते हैं तो हम सुहागुनों को यह लगाना शुब माना जाता है तो अब भावी लगा लेंगी इसके बाद फिर मैं लगाऊंगी इसके बाद फिर हम लोग निकलेंगे मर्दिन्दिर के लिए तो देखिए फ्रेंट्स अब हम निकल चुके हैं मंदर के लिए हम जा रहे हैं हमें मंदिर तक पहुँचने में लगपग 15 से 20 मिनट लएंगे यहां भावी है मेरी बड़ी बाली भतीजी है मेरा भतीजा है चोटा और मैं तिनों जा रहे हैं मंदिर तो फ्रेंट्स फाइनली 15 मिनट 20 मिनट चलने के बाद यह रहा देखिए मंदिर का व्यू हम पहुच गये हैं मंदिर यह मंदिर के आसपास आप जानते ही हैं फूल लगा रहते हैं फूल का पेड होता है तो यह रहा फूल का पेड और चलिए देखिए मंदिर यह बाहर से नहीं है तो देखिए फ्रेंट्स भीड तो नहीं है क्योंकि आज हम लोग सुबह सुबह जल्दी आ गए गाहा में आप लोग जानते हैं कि सब कामोम करके खाली होते हैं थोड़ा जल्दी आज आ गए हैं तो पंडित जी बस पूजा किये हैं इसके बाद फिर गेड बन था सेगेंड हमी लोग आए हैं और यहां पर तीन और मुर्तियां हैं कि म मीज़ती है और हनुआन जी मूरति ऑफान चीमोर्ती है तो देखिए आप देखिये फ्रेंट्स पूजा करने के बाद ब्रववान जी गते सुन्दल लग रही तो अपको अनुजा कर लिए हम चलते हैं तो फ्रेंड्स फाइनली हम घर आ गया है पूजा करके अब बहुत कर्मी लग रही है क्योंकि लाइट भी नहीं है तो हुप करते हैं आपको आज का मेरा व्लॉग अच्छा लगा हो तो फ्रेंड्स अच्छा लगा तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें मेरी चैनल को प्रेंड स्पर्पोर्ट करिए थेंग्यू